ऊर्जा मंत्री अरविंद कुमार शर्मा का बयान, विद्युत संघर्ष समिति के साथ तीन मीटिंग हुई। बरेली में फौजी ने अपनी पत्नी के दूसरे फौजी से अवैध संबंधों के चलते उसकी पत्नी को धारदार हथियार से वार कर मौत के घाट उतार दिया। वहीं पुलिस ने फौजी की पत्नी की हत्या करने वाले अभियुक्त को गिरफ्तार कर लिया है और उसके कब्जे से आला कत्ल बरामद कर लिया है। थाना कैंट पुलिस ने अभियुक्तों को जेल भेज दिया गया है। तस्वीरों में दिख रहा अभियुक्त नीतीश पांडे कैंट थाना क्षेत्र के यूवी एरिया सिग्नल रेजिमेंट में सिंगल तस्वीरों में दिख रहा अभियुक्त नीतीश पांडे कैंट थाना क्षेत्र के यूवी एरिया सिग्नल रेजिमेंट में सिग्नल मैन के पद पर तैनात है, जिसने अपनी पत्नी के अवैध संबंधों के चलते जिससे उसके अवैध संबंध थे उसकी पत्नी की हत्या कर दी। दरअसल मामला कुछ ऐसा है कि यूवी एरिया सिग्नल रेजिमेंट में तैनात सिग्नल मैन नीतीश पांडे की पत्नी के युवा यूवी एरिया में तैनात फौजी मनोज हवलदार से अवैध संबंध थे। इसको लेकर नीतीश मनोज हवलदार के घर गया, जहां पर उसकी पत्नी सुदेशना सेनापति मौजूद थी। आरोपी नीतीश का कहना है कि उसकी पत्नी के कुछ फोटो और वीडियो मनोज सेनापति के पास मौजूद थे, जिसको लेकर उसने सुदेशना सेनापति से कहा कि वह मनोज सेनापति को बुलाए। नीतीश का कहना है कि उस वीडियो और फोटो को लेकर मनोज सेनापति उसकी पत्नी को लगातार ब्लैकमेल करता था। जब सुदेशना सेनापति ने अपने पति को नहीं बुलाया तो उसने खुकरी से कई बार सुदेशना सेनापति की हत्या कर दी। उसके बाद खुकरी को धोकर बैग में रखकर स्कूटी से वापस चला आया। मामले की थाना कैंट में एफ I R दर्ज की गई, जिसकी विवेचना करते हुए पुलिस ने आरोपी नीतीश पांडे को गिरफ्तार कर लिया और उसकी निशानदेही पर आला कत्ल, खुकरी, स्कूटी और हत्या में प्रयुक्त उपकरणों को बरामद किया है। पुलिस ने मामले में अभियुक्त नीतीश पांडे को जेल भेज दिया है।
सर, एक ये कैंट की हत्याकांड का खुलासा हुआ है, क्या ऐसे हत्याकांड हुई थी, क्या कारण था और कौन गिरफ्तार किया गया?
देखिए, दिनांक तेरह मार्च दो हज़ार तेईस को थाना खैन थाना क्षेत्र कैंट से एक सूचना प्राप्त हुई कि एक सत्ताईस वर्षीय महिला जिसका नाम सुदेशना सेनापति है, पत्नी मनोज सेनापति, जो कि U B area signal regiment Bareilly में तैनात है, तो इस शव को कब्जे में लिया गया, पी एम की कार्रवाई की गई और तमाम सबूत और एविडेंस सीन ऑफ क्राइम से जुटाए गए। इन सभी तफ्तीश के बाद मुकदमा पंजीकृत हुआ और इसमें एक अभियुक्त की गिरफ्तारी हुई है जिसका नाम नीतीश पांडे है, पुत्र नागेंद्र नाथ पांडे, थाना सादात, जिला गाजीपुर का ये निवासी है और ये सिग्नल रेजिमेंट यूबी एरिया में पोस्टेड है। और जो हत्या का मोटिव था वो अवैध संबंध थे, जो मृतका है उसके पति का और जो अभियुक्त है उसकी पत्नी का आपस में संबंध थे। अभियुक्त के अनुसार बताई गई बात के अनुसार वो माह अक्टूबर से दिसंबर दो हज़ार बाईस में किसी ट्रेनिंग के लिए गया था। उसी दौरान इसके पत्नी और मृतका के पति का अवैध संबंध हो गया था और अभियुक्त के कथन के अनुसार उसके कुछ वीडियोस और फोटोज़ को ये अपने फ़ोन में रखकर उसको ब्लैकमेल करता था।